Hello and welcome to fun learning. आज हम इस वीडियो में tennis court की मेजरमेंट और tennis के रूल के बारे में अच्छे से इस वीडियो में करने वाले हैं। और आप मुझसे सोशल मीडिया पर भी जुड़ सकते हैं, इन सब का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगी। तो सबसे पहले हम tennis court की मेजरमेंट देखते हैं कि इस तरह से होता है कुछ tennis का कोर्ट और इसके बीच में नेट लगा रहता है। और ये दोनों तरफ में देखिए, इसको बोलते हैं सर्विस लाइन और इसके सेंटर में एक लाइन होती है, इसको बोलते हैं सेंटर सर्विस लाइन। और इस तरह से देखिए ये बन जाता है लेफ्ट सर्विस कोर्ट और राइट सर्विस कोर्ट दोनों तरफ में। यहाँ कोर्ट के एंड में यहाँ पर एक मार्क दिखाई देगा दोनों तरफ में, ये है सेंटर मार्क। और ये कोर्ट है सिंगल के लिए और डबल के लिए कोर्ट बढ़ जाएगा दोनों तरफ में इस तरह से। और कोर्ट की जो टोटल लेंथ होती है वो कितनी होती है, 78 फीट 23.77 मीटर। और कोर्ट की विड्थ कितनी होती है सिंगल्स के लिए, सिंगल साइड लाइन होती है ये वाली, यहाँ तक होता है सिंगल कोर्ट। और इसकी विड्थ कितनी होती है 27 फीट यानी कि 8.23 मीटर। और डबल के लिए कितनी होती है इसकी विड्थ, ये होती है 36 फीट, अगर मीटर में देखें तो 10.97 मीटर, क्योंकि डबल्स में ये एक्स्ट्रा एरिया मिलता है यहाँ पर 4 फीट 6 इंच का दोनों तरफ में। और नेट से सर्विस लाइन कितनी दूरी पे लगती है, ये होती है 21 फीट या फिर 6.40 मीटर। और इस सर्विस कोर्ट की लेंथ है और इसकी विड्थ कितनी होती है 13.5 फीट। कोर्ट के एंड वाली जो लाइन है इसको बोलते हैं बेस लाइन। और ये डबल के लिए साइड लाइन ये वाली और सिंगल के लिए ये वाली साइड लाइन होती है। और डबल का कोर्ट अगर सिंगल के लिए भी यूज हो रहा है तो यहाँ पे जो सिंगल साइड लाइन है इसके 3 फीट इस तरफ को एक स्टिक लगाई जाती है जिसको सिंगल स्टिक बोला जाता है यहाँ। और डबल के लिए नेट पोस्ट भी 3 फीट छोड़कर लगाए जाते हैं जो डबल साइड लाइन है उसके बाहर। उसके बाद हम थोड़ी सी कुछ और चीज़ें देखते हैं। देखिए इसकी लाइनों के बारे में, जो बेस लाइन होती है ये 4 इंच चौड़ी होती है दोनों तरफ में। कोर्ट की जो सबसे मोटी लाइन होती है वो बेस लाइन होती है, 4 इंच चौड़ी होती है। उसके बाद देखिए सेंटर मार्क होती है, ये कितना चौड़ा होता है 4 इंच। और इसकी जो विड्थ होती है, इसकी लेंथ होती है 4 इंच और विड्थ होती है 2 इंच। और उसके बाद ये जो सेंटर लाइन है, इस सेंटर लाइन की चौड़ाई कितनी होती है, ये होती है 5 सेंटीमीटर या 2 इंच चौड़ी होती है सेंटर लाइन। और इन सब लाइनों को छोड़कर यानी कि सेंटर लाइन, सेंटर मार्क और बेस लाइन को छोड़कर बाकी की सारी लाइनें 1 इंच चौड़ी होती है tennis court में। और इंटरनेशनल कंपटीशन के अंदर साइड लाइन के बाहर 12 फीट का डिस्टेंस होना चाहिए और ये जो बेस लाइन के बाहर 21 फीट का डिस्टेंस रहना चाहिए। और अगर tennis का कोर्ट इंडोर है तो उसकी छत की ऊंचाई कितनी होनी चाहिए, 30 फीट होनी चाहिए, 30 फीट से कम नहीं होनी चाहिए, ठीक है। मिनिमम 30 फीट या 9.14 मीटर होनी चाहिए।
फिर नेक्स्ट है इसका नेट। नेट की मेजरमेंट देखते हैं। यहाँ पर इसकी जो ऊंचाई होती है नेट की वो कितनी होती है, तीन फीट हाइट होती है इसकी बीच में से, और साइड से कितनी होती है, थ्री पॉइंट फाइव फीट। इसकी टोटल लेंथ कितनी होती है, जो डबल की साइड लाइन है वहाँ तक इसका डिस्टेंस कितना होता है, कोर्ट ही होता है कितने का, थर्टी सिक्स का, और नेट जो है वो तीन फीट छोड़ के लगाया जाता है बाहर की तरफ को, ठीक है। दोनों तरफ में देखिए तीन तीन फीट छोड़ दिया तो हो गया छः, तो टोटल लेंथ कितनी होगी, फोर्टी टू फीट। फिर उसके बाद देखिए इसके मैशेज, नेट का जो जाल होता है ये कितने का होता है, four point five into four point five centimetre, यानी फोर पॉइंट फाइव इसकी लेंथ और विड्थ होनी चाहिए। फिर नेट के जो स्ट्रैप होते हैं, ये जो पट्टे लगे होते हैं नेट के ऊपर और नीचे दोनों तरफ में जो पट्टे होते हैं, इनकी चौड़ाई कितनी होनी चाहिए, मैक्सिमम विड्थ होनी चाहिए इसकी दो इंच या फिर पाँच सेंटीमीटर। और नेट को बांधने के लिए जो तार होती है उसकी मोटाई कितनी होनी चाहिए, इसकी मोटाई होनी चाहिए zero point eight centimetre. Next है पोस्ट। हमने पहले ही पढ़ा ये जो साइड लाइन है इसके बाहर तीन फीट छोड़कर लगाए जाते हैं, और, और अगर सिंगल मैचेस होते हैं तो यहाँ सिंगल साइड लाइन के तीन फीट बाहर को छोड़कर जो सिंगल स्टिक लगाई जाती है, छड़ी लगाई जाती है। इसके जो पोस्ट है या तो ये गोल होंगे या फिर स्क्वायर शेप के होंगे। अगर ये स्क्वायर शेप के हैं तो ये सिक्स बाई सिक्स इंच के होने चाहिए स्क्वायर, और अगर गोलाई में है तो इसका डायमीटर या व्यास कितना होना चाहिए, छः इंच होना चाहिए। और सिंगल स्टिक कितना होना चाहिए, तीन इंच से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। अगर स्क्वायर में है तो थ्री बाई थ्री का होना चाहिए, अगर गोलाई में है तो थ्री इंच इसका डायमीटर, इसका व्यास होना चाहिए। और जो नेट पोस्ट या सिंगल स्टिक होती है ये नेट के एक इंच से ऊपर नहीं होने चाहिए। फिर नेक्स्ट है रैकेट। रैकेट की मेजरमेंट देखते हैं। अब इसकी जो टोटल लेंथ होती है वो कितनी होती है, यहाँ से यहाँ तक देखिए ये होती है ट्वेंटी नाइन इंच या फिर सेंटीमीटर में देखिए seventy three point seven centimetre से ज़्यादा ये नहीं होनी चाहिए। और इसकी टोटल विड्थ कितनी होनी चाहिए, ये बारह पॉइंट पाँच इंच से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। अगर सेंटीमीटर में देखें थर्टी वन पॉइंट सेवन सेंटीमीटर से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। और रैकेट का ये जो तार वाला हिस्सा है इसकी लेंथ कितनी होती है, इसकी लेंथ पंद्रह पॉइंट पाँच इंच से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। और इसकी विड्थ यहाँ से यहाँ ये तार वाले हिस्से की ये ग्यारह पॉइंट पाँच इंच से ज़्यादा नहीं होने चाहिए। फिर है बॉल। इसमें देखिए इस तरह की बॉल होती है और ये कुछ इस तरह से पीले रंग की होनी चाहिए। एक मैच के लिए कितनी बॉल का प्रयोग कर सकते हैं, देखिए नंबर ऑफ बॉल कितनी होती है एक मैच में यूज, या तो ये दो, तीन, चार या छः गेंद का प्रयोग किया जा सकता है एक मैच में। लेकिन जो ऑर्गेनाइजर होगा वो पहले ही बता देगा कि मैच में कितनी बॉल का उपयोग होगा इस इवेंट के अंदर।
और tennis की बॉल को इसकी गति और मैदान की समुद्र तल से ऊंचाई के आधार पर चार भागों में बांटा गया है। टाइप वन देखिए, ये फास्ट होती है, type two medium, type three slow और टाइप फोर हाई एल्टीट्यूड, जो कि समुद्र तल से 2000 फीट ऊंचाई के लिए होती हैं। और इसका वेट कितना होता है, ये होना चाहिए 56 ग्राम से लेकर 59.40 ग्राम के बीच में। और इसका डायमीटर 6.54 से लेकर 6.86 सेंटीमीटर के बीच में होना चाहिए। यहाँ तक ये मेजरमेंट हो गई। अब हम इसके रूल के बारे में पढ़ेंगे। अब इसमें सबसे पहले देखिए कितने प्लेयर होते हैं। इसमें सिंगल मैच के अंदर दोनों ही टीम के अंदर एक एक प्लेयर होते हैं। डबल मैच के अंदर दोनों ही टीम में दो दो प्लेयर होते हैं। देखिए tennis में या तो प्रत्येक टीम में एक एक प्लेयर होगा या तो दो दो प्लेयर होंगे। इसमें देखिए मेन सिंगल होते हैं, वीमेन सिंगल होते हैं, मेन और मिक्स डबल्स भी होते हैं इसमें, जिसमें महिला और पुरुष साथ में खेलते हैं। फिर नेक्स्ट देखिए इसका स्कोरिंग सिस्टम कैसा होता है। इसमें अगर कोई भी पॉइंट नहीं हुआ होता है, ज़ीरो पॉइंट अगर होते हैं तो उसको लव बोला जाता है। और अगर कोई पहला पॉइंट ले लेता है तो यहाँ पर इसको पंद्रह पॉइंट माना जाता है। और अगर कोई दूसरा पॉइंट लेता है तो उसको थर्टी पॉइंट माना जाएगा और तीसरे पॉइंट को फोर्टी पॉइंट माना जाएगा। और, और जैसे ही चौथा पॉइंट लेगा तो वो गेम हो जाएगी। इस तरह से देखिए इन चार पॉइंट से होती है एक गेम कंप्लीट। देखिए पहले हम यहाँ पर ये समझते हैं कि tennis के एक मैच के अंदर होते हैं सेट। सेट कितने होते हैं? मेंस के लिए होते हैं पाँच सेट और वीमेंस के लिए तीन सेट। और फिर एक सेट के अंदर होगी छः गेमें। ठीक है, तो अगर यहाँ पर खिलाड़ी इस तरह से चार पॉइंट जीत लेता है तो वो एक गेम जीतता है और अगर छः गेमें जीतता है तो वो एक सेट जीत जाएगा। और मेंस के लिए अगर वो तीन सेट जीत लेता है तो वो एक मैच जीत जाएगा और वीमेंस के लिए अगर दो सेट अगर जीत जाता है तो एक मैच जीत जाएगा। ठीक है, अब यहाँ पर ये तो हमने देख लिया कि 40 पॉइंट के बाद अगर कोई खिलाड़ी एक पॉइंट ले लेता है तो वो गेम हो जाएगा। लेकिन यहाँ पर देखिए कंडीशन अगर ऐसी हो जाती है कि दोनों ही प्लेयर 40-40 का स्कोर यहाँ पर कर लेते हैं तो यहाँ पर फिर एक पॉइंट लेने के बाद गेम नहीं होगा। यानी कि अगर स्कोर 40-40 पे बराबर हो जाता है तो उसको ड्यूस बोला जाता है। जीतने के लिए लगातार दो पॉइंट चाहिए होते हैं ड्यूस के बाद। और ड्यूस के बाद अगर कोई खिलाड़ी एक पॉइंट ले लेता है तो उसको एडवांटेज बोला जाता है। जैसा कि मान लीजिए एग्जाम्पल के लिए दो टीमें खेल रही है, टीम ए और टीम बी। मान लीजिए दोनों ही टीम का स्कोर यहाँ पर चालीस चालीस पे बराबर हो जाता है। अब जीतने के लिए दो लगातार पॉइंट जीतने पड़ेंगे। अब मान लीजिए टीम ए यहाँ पर एक पॉइंट जीत लेती है तो इसको एडवांटेज बोला जाएगा। इसको यहाँ पर गेम यहाँ पर कंप्लीट नहीं होगी अभी, इसको एडवांटेज बोला जाएगा।
और अगर फिर से टीम ए एक और पॉइंट जीत जाती है तो वो गेम हो जाएगी और टीम ए जीत जाएगी। लेकिन अगर इस पॉइंट के बाद अब टीम बी एक पॉइंट जीत जाती है तो वो फिर से क्या हो जाएगा, ड्यूस हो जाएगा। दोनों ही प्लेयर का स्कोर क्या है, इक्वल हो गया फिर से। तो और इस तरह से गेम अभी ख़त्म नहीं होगा और चलता रहेगा जब तक यहाँ पर लगातार दो पॉइंट कोई टीम नहीं जीत लेती है। ये था इसका scoring system. अगर इसमें देखिए टाई होता है, tie break कैसे होता है। अब आप जानते हैं कि एक सेट के अंदर होती है छः गेमें और एक सेट के अंदर अगर दोनों ही प्लेयर या दोनों ही टीमें पाँच पाँच गेमें जीत जाती हैं तो यहाँ पर टाई की सिचुएशन होती है। और टाई को तोड़ने के लिए सेवन पॉइंट का एक गेम खेला जाएगा और इसमें जो स्कोर रहेंगे पॉइंट के वो इस तरह से ही रहेंगे, one two three four five six seven. इसमें ऐसा नहीं होगा जैसा कि tennis में होता है, पहले पॉइंट का मतलब पंद्रह, फिर तीस और चालीस, ऐसा इसमें नहीं होगा। इसमें यही रहेगा one two three four five six seven. जो भी ये गेम जीत जाएगा तो यहाँ पर स्कोर क्या हो जाएगा गेम का, सिक्स एंड फाइव, और फिर जो भी प्लेयर यहाँ पर है वो ये सेट जीत जाएगा। अब हम आगे देखते हैं कि मैच बेसिक सा कैसे खेला जाता है, मैच की शुरुआत कैसे होती है। मैच की शुरुआत टॉस से होती है और टॉस से ये डिसाइड हो जाता है कि कौन सी टीम सर्विस करेगी और कौन सी रिसीव करेगी पहले गेम के अंदर। देखिए tennis के अंदर सर्विस कैसे होती है। जैसा आप जानते हैं कि एक सेट के अंदर होती है छः गेमें और हर एक गेम के लिए एक प्लेयर सर्विस करता है। जैसे कि अगर टॉस हो गया, मान लीजिए ये प्लेयर यहाँ पर सर्विस करना चूज करता है तो पहले गेम में ये प्लेयर सर्विस करेगा चाहे किसी के भी पॉइंट हो, और फिर दूसरी गेम में फिर दूसरा प्लेयर सर्विस करेगा, फिर तीसरे गेम में फिर से ये प्लेयर सर्विस करेगा, फिर चौथी गेम में फिर से ये प्लेयर सर्विस करेगा, फिर इस तरह से ये रोटेशन कंटिन्यू चलती रहती है। इस तरह से जो भी डिसाइड हो जाएगा कि कौन सर्विस करेगा पहले गेम के अंदर, वो सर्विस करेगा यहाँ पर देखिए बेस लाइन के बाहर से, ये यहाँ पर बेस लाइन है दोनों तरफ में, यहाँ से वो सर्विस करेगा इस बेस लाइन के बाहर और इस सेंटर मार्क के राइट साइड में, ठीक है, को बोलते हैं ड्यूस साइड और इसकी दूसरी साइड को बोलते हैं एड साइड, ठीक है। और हर गेम की शुरुआत में सर्विस ड्यूस साइड से ही शुरू होगी और सर्वर जो है वो इस बेस लाइन को वो टच नहीं कर सकता सर्विस के टाइम पर, और इस सेंटर मार्क से बाहर और यहाँ पर इस साइड लाइन से बाहर, अगर सिंगल के लिए कोर्ट है तो इस साइड लाइन से बाहर वो सर्विस नहीं कर सकता। अब सर्विस करने के लिए सर्वर क्या करेगा, बॉल को यहाँ पर उछाल देगा, बॉल को टॉस करेगा और जैसे उसको लगता है कि अब वो हिट करने के लिए तैयार है तो बॉल को हिट कर देगा। और सर्विस देखिए सर्विस कोर्ट में ही बाउंस होनी चाहिए, यानी कि अगर सर्वर यहाँ ड्यूस साइड से सर्विस करवा रहा है तो सर्विस कहाँ पर पड़नी चाहिए, यहाँ पर बॉल का टप्पा पड़ना चाहिए इस वाले सर्विस कोर्ट के अंदर। ये तो ये वाला एरिया रहेगा इस ड्यू साइड के लिए। सर्विस हमेशा यहाँ पर डायगोनली होगी इसमें। अगर एडवांटेज साइड से सर्विस करवा रहा है सर्वर तो यहाँ पर ये वाले कोर्ट में सर्विस यहाँ पर इसका बॉल का टप्पा पड़ना चाहिए। और रिसीवर कहीं पे भी खड़ा हो सकता है और फिर बॉल को रिटर्न कर देगा एक बाउंस होने के बाद। बॉल को जब रिटर्न करेगा रिसीवर या बाकी का जो भी खेल रहेगा उसमें ये सारा एरिया यहाँ पर यूज़ कर सकता है। अगर सिंगल के लिए है तो यहाँ पर ये एरिया यूज़ होगा और डबल के लिए है तो ये डबल साइड लाइन ये बाहर वाली है तो ये पूरा एरिया यूज़ रहेगा पूरे खेल में। लेकिन सर्विस जो है वो यहाँ सर्विस कोर्ट के अंदर ही पड़नी चाहिए। सर्वर को तब तक सर्विस नहीं करनी चाहिए जब तक रिसीवर बॉल लेने के लिए रेडी ना हो। और tennis के अंदर एक सर्विस अगर फॉल हो जाती है तो दूसरी सर्विस दी जाती है, यानी कि यहाँ दो सर्विस करने के मौके दिए जाते हैं। अगर पहली सर्विस फॉल होती है तो दूसरी सर्विस यहाँ पर करने के लिए दी जाएगी। अगर और अगर दूसरी सर्विस भी सही नहीं होगी तो फॉल हो जाएगा और पॉइंट ओपोनेंट को मिल जाएँगे। फिर देखिए सर्विस का ऑर्डर किस तरह से रहता है। जैसा कि अभी पहले भी हमने पढ़ा था कि tennis के अंदर क्या होता है कि अब सिंगल में देखिए एक एक प्लेयर होते हैं तो पहले एक प्लेयर सर्विस करेगा, फिर दूसरी गेम के अंदर दूसरा प्लेयर सर्विस करेगा और ये रोटेशन ऐसे ही चलता रहेगा। अब डबल में भी सेम होता है। देखिए कि पहले गेम के अंदर पहली टीम, एक टीम यहाँ पर सर्विस करेगी, मान लीजिए ये टीम है ये पहले सर्विस करेगी, फिर दूसरी गेम के अंदर फिर दूसरी टीम ये वाली टीम सर्विस करेगी, ठीक है, और फिर तीसरी गेम के अंदर फिर से पहली टीम, फिर इसी तरह से ये चलता रहेगा, ठीक है, एक के बाद एक टीम यहाँ सर्विस करेगी। लेकिन अब डबल के अंदर देखिए क्या है कि एक टीम के अंदर यहाँ दो प्लेयर हैं। अब इन दो प्लेयर का कैसे डिसाइड होगा कि पहली गेम के अंदर इन दो प्लेयर में से कौन सा प्लेयर सर्विस करेगा, तो ये आपस में ही टीम में डिसाइड करेंगे कि इन दोनों के अंदर कौन सा प्लेयर पहली गेम के अंदर सर्विस करेगा। अब मान लीजिए ये टीम टॉस जीत गई है और इन्होंने डिसाइड किया है कि ये लोग सर्विस करेंगे। अब इन दोनों में भी कौन सर्विस करेगा तो ये आपस में ही डिसाइड करेंगे। अब मान लीजिए कि ये वाला प्लेयर सर्विस करेगा पहली टीम में, ये इन दोनों ने डिसाइड कर लिया। तो जब दूसरी गेम होगी तो यहाँ पर दूसरी टीम ओपोनेंट टीम सर्विस करेगी, तो ये लोग भी खुद में ही डिसाइड करेंगे कि कौन सा प्लेयर यहाँ पर सर्विस करेगा। मान लीजिए ये प्लेयर यहाँ पर पहले सर्विस कर रहा है और अब जब तीसरी गेम शुरू होगी तो फिर से पहली टीम यहाँ पर सर्विस करेगी। अब यहाँ पर ये जो प्लेयर है ये पहले ही सर्विस कर चुका है पहली गेम के अंदर। अब अब यहाँ पर दूसरे प्लेयर को मौका मिलेगा, अब ये वाला प्लेयर सर्विस करेगा तीसरी गेम के अंदर। उसी तरह से पहले इसने सर्विस की थी, अब अगली गेम के अंदर ये सर्विस करेगा, फिर एक के बाद एक ये इस तरह से सर्विस करेंगे आपस में भी। फिर नेक्स्ट देखिए जो प्लेयर है वो एक ही जगह से तो यहाँ सर्विस नहीं करेगा। अब ये हर पॉइंट के बाद अपनी साइड स्विच हो जाएगी, साइड चेंज हो जाएगी।
जैसा कि देखिए, ये पहले भी हमने देखा, ये ड्यूस साइड है और ये एडवांटेज साइड है। ड्यूस साइड से ही हर गेम की शुरुआत में सर्विस की जाती है और जैसे ही कोई पॉइंट हो जाता है, चाहे इस टीम का हो चाहे इस टीम का हो, क्योंकि पॉइंट किसी का भी हो सर्विस तो एक ही प्लेयर करेगा एक गेम के अंदर। तो मान लीजिए ये प्लेयर सर्विस करेगा तो कोई भी टीम का पॉइंट हो जाता है यहाँ पर, तो ये अपनी साइड चेंज करेगा और ये एट साइड में जाकर फिर अगली सर्विस करेगा। और फिर से अगर कोई पॉइंट होता है तो वो फिर से यहाँ ड्यूस साइड में आकर सर्विस करेगा। यानी कि हर एक पॉइंट के बाद वो सर्विस चेंज करेगा। एक एक बार में वो सर्विस इस साइड से करेगा और दूसरी बार में इस साइड से। लेकिन इस तरह से ये प्लेयर अपनी साइड चेंज करता रहेगा और फिर एक गेम खत्म होने के बाद इसकी सर्विस खत्म हो जाएगी तो एंड चेंज होंगे, यानी कि ये प्लेयर फिर उस तरफ चला जाएगा और ये प्लेयर इस तरफ आ जाएगा। और ऐसा कब होगा? हर ऑड गेम के बाद, पहली, तीसरी और पांचवी गेम के बाद प्लेयर अपनी एंड चेंज कर देंगे। ये डबल्स के अंदर भी ऐसे होगा कि ऑड गेम के बाद खिलाड़ी अपना कोर्ट चेंज कर देंगे। लेकिन डबल के अंदर हर पॉइंट के बाद साइड कैसे चेंज होगी, ये देखिए, ये सर्विस साइड और ये नेट साइड है। ये प्लेयर ये देखिए यहाँ पर ये ड्यूस साइड से सर्विस कर रहा है, पहली सर्विस ड्यूस साइड से होगी और जैसे ही एक पॉइंट होगा तो ये इस तरफ जाकर सर्विस करेगा और जो नेट साइड में प्लेयर है वो इस तरफ को चला जाएगा, ठीक है। और फिर अगले पॉइंट के बाद फिर से ये यहाँ ड्यूस साइड में आ जाएगा और ये प्लेयर फिर से नेट साइड में चला जाएगा। इस और ऐसा फिर ये करते रहेंगे एक गेम पूरा होने तक। डबल के अंदर भी देखिए सर्विस को रिसीव करने के लिए दोनों आपस में डिसाइड करेंगे कि पहले पॉइंट में कौन सा प्लेयर रिसीव करेगा। तो मान लीजिए ये प्लेयर यहाँ पर रिसीव कर रहा है पहले पॉइंट को, इसने सर्विस डाली और ये वाला रिसीव करेगा। अगले पॉइंट में ये सर्वर यहाँ से सर्विस करेगा तो दूसरा प्लेयर यहाँ पर रिसीव करेगा और ये प्लेयर आगे आ जाएगा, ये वाला प्लेयर फिर यहाँ पर सर्विस को रिसीव करेगा, ठीक है। तो इस तरह से रिसीवर यहाँ पर चेंज होंगे, एक पॉइंट एक प्लेयर रिसीव करेगा, दूसरा पॉइंट दूसरा प्लेयर रिसीव करेगा। फिर नेक्स्ट है सर्विस फॉल्ट। सर्वर सर्विस करते हुए अपनी पोजीशन चेंज नहीं कर सकता है, रनिंग वॉकिंग करके या किसी भी तरह से अपनी पोजीशन चेंज नहीं कर सकता है। हाँ, अपनी पाँव की थोड़ी मूवमेंट वो कर सकता है। फिर दूसरा है सर्वर जो है वो बेस लाइन को टच या कोर्ट को टच नहीं कर सकता सर्विस करते हुए। तीसरा है अगर सर्वर बॉल को हिट करते हुए बॉल को मिस कर जाता है तो वो सर्विस फॉल्ट मानी जाएगी। फिर नेक्स्ट है अगर सर्वर सर्विस करता है और बॉल ग्राउंड को हिट करने से पहले नेट पोस्ट को या सिंगल स्टिक को टच करती है तो भी वो सर्विस यहाँ पर फॉल्ट मानी जाएगी।
उसके अलावा बॉल अगर सर्वर के पार्टनर को टच करती है या उसके कपड़ों में टच होती है, कोई भी चीज़ जो सर्वर के पार्टनर ने पहनी है उसमें टच होती है तो तो तब भी सर्विस फॉल मानी जाएगी। फिर नेक्स्ट है Ball in Play. सर्वर के द्वारा बॉल को हिट करने से लेकर बॉल तब तक खेल में मानी जाएगी जब तक कोई पॉइंट डिसाइड नहीं होता है। अगर सिंपल सा देखा जाए, जब तक बॉल इस कोर्ट के अंदर है, जब तक कोई फॉल नहीं होता या लेट नहीं दिया जाता है, तब तक बॉल जो है वो प्ले में मानी जाती है। और tennis के अंदर बॉल लाइन पे अगर पड़ती है तब भी वो इन मानी जाती है, यानी कि tennis के अंदर जो भी ये लाइनें हैं, अगर बॉल लाइनों के ऊपर होती हैं तब वो कोर्ट के अंदर ही मानी जाएगी, यानी प्ले में मानी जाएगी, बॉल नहीं दिया जाएगा। बॉल है Let. फिर है Let कब दिया जाता है। अगर देखिए खेल में कोई भी इंटरप्शन होती है जिसकी वजह से खेल जो है वो रुक जाता है तो Let दिया जाता है। और जब भी ऐसी सरकमस्टांसेस या सिचुएशन होती है जब Let दिया जाता है तब उस पॉइंट के लिए दोबारा से खेला जाता है। फिर देखिए सर्विस के दौरान Let कब दिया जाता है। अब सबसे पहले देखिए जैसा कि सर्वर ने सर्विस करवाई और बॉल जो है वो नेट को या फिर इस नेट के जो ऊपर पट्टा लगा रहता है स्ट्रैप या बैंड को टच करके बॉल दूसरे ओपोनेंट के कोर्ट में गिरती है तो उसको Let दिया जाएगा। ठीक है। और दूसरा, अगर बॉल नेट को टच करता है या ये जो पट्टा है ऊपर जो नेट के लगा रहता है उसको टच करके रिसीवर को या रिसीवर के पार्टनर को या टच करता है, उनके कपड़ों से टच होता है ग्राउंड को हिट करने से पहले, तब भी यहाँ पर Let दिया जाएगा। दूसरा है अगर रिसीवर सर्विस लेने के लिए रेडी नहीं होता लेकिन सर्वर ने सर्विस कर दी है तो, तो उस सर्विस को भी Let दिया जाएगा और सर्विस फिर से दोबारा से करवानी पड़ेगी और उस सर्विस को काउंट नहीं किया जाएगा। फिर नेक्स्ट है खेल के अंदर कौन-कौन से फॉल होते हैं, या तो बोल सकते हैं कि एक प्लेयर अपने पॉइंट कैसे लूज करता है। सबसे पहले देखिए अगर दो कंसेक्यूटिव फॉल हो जाते हैं, अगर दो लगातार फॉल हो जाते हैं किसी प्लेयर या टीम के, तो एक पॉइंट यहाँ पर वो खो देंगे अपना। पॉइंट खोने का मतलब है कि ओपोनेंट को पॉइंट मिल जाएगा। फिर नेक्स्ट है देखिए अब tennis में देखिए क्या होता है, ओपोनेंट के कोर्ट में बॉल जो है वो एक टप्पा खाने चाहिए। अगर बॉल एक टप्पे से ज़्यादा अगर बाउंस कर जाती है तो ऐसे में सर्वर को पॉइंट मिल जाएगा, यानी कि रिसीवर को दूसरे बाउंस पड़ने से पहले ही बॉल को रिटर्न करना पड़ेगा। नेक्स्ट है अगर कोर्ट बाहर से या किसी ऑब्जेक्ट से बाउंस खाते हुए अंदर आती है तब भी वो फॉल होगा। फिर नेक्स्ट है अगर यहाँ प्लेयर बॉल को बाउंस खाने से पहले ही हिट कर देता है, रिटर्न कर देता है, तब भी वो फॉल हो जाएगा। फिर अगर कोई प्लेयर बॉल को जानबूझकर कैरी करता है या कैच करता है तब भी वो फॉल होगा। और अगर जानबूझकर बॉल को टच करता है दो बार रैकेट से तब भी वो फॉल होगा और ओपोनेंट को पॉइंट दिए जाएँगे। नेक्स्ट है कोई भी प्लेयर जब तक बॉल प्ले में है नेट को या नेट पोस्ट को, सिंगल स्टिक को या जो उसको बांधने के लिए जो तार लगी रहती है, मेटल केबल होती है या स्ट्रैप या बैंड होते हैं, किसी भी नेट के किसी भी भाग को प्लेयर टच नहीं कर सकता है। ना तो प्लेयर के रैकेट के द्वारा, चाहे वो रैकेट उसके हाथ में हो चाहे हाथ में ना हो, रैकेट के द्वारा और कुछ भी चीज़ जो उसने पहनी हो उसके द्वारा भी ये सारी चीज़ों को, नेट को या नेट के किसी भाग को प्लेयर टच नहीं कर सकता है। और साथ ही ओपोनेंट के कोर्ट को भी प्लेयर टच नहीं कर सकता है। फिर नेक्स्ट है, कोई प्लेयर इस तरह से देखिए बॉल नेट को पार भी नहीं की है अभी तक, लेकिन बॉल को वो हिट कर देता है, तब भी वो फॉल होता है। फिर नेक्स्ट है, बॉल जो है वो खेल के अंदर प्लेयर को टच नहीं होनी चाहिए या और कोई भी ऐसी चीज़ जो प्लेयर ने पहनी हो या कैरी की हो उसमें वो टच नहीं होनी चाहिए एक्सेप्ट रैकेट। सिर्फ रैकेट से ही प्लेयर बॉल को टच कर सकता है, बाकी बॉल को वो प्ले के अंदर टच नहीं कर सकता है। सर्विस करने के लिए पकड़ेगा बॉल को, बाकी बीच में खेल में बॉल को नहीं पकड़ेगा। डबल के अंदर अगर दोनों ही प्लेयर बॉल को रिटर्न करने के लिए जाते हैं, बॉल को टच करते हैं, तब भी वो फॉल होता है। लास्ट हम देखते हैं इसके ऑफिशियल के बारे में। इसमें एक रेफरी होता है, रेफरी फाइनल अथॉरिटी होता है, रेफरी का डिसीजन ही फाइनल होता है। और मैच के अंदर एक चेयर अंपायर होता है और चेयर अंपायर मैच के अंदर डिसीजन देता है। और अगर कोई प्लेयर चेयर अंपायर के डिसीजन से एग्री नहीं होता तो वो रेफरी को बोल सकता है, फिर रेफरी का डिसीजन ही फाइनल होता है। और दो लाइन अंपायर होते हैं जो लाइन के फॉल देखते हैं और दो नेट अंपायर होते हैं नेट फॉल देखने के लिए, और पांच इसमें बॉल बॉयज या बॉल गर्ल्स होते हैं। ये था वीडियो। इस वीडियो में हमने टेनिस के सारे रूल और मेजरमेंट कर ली है। आई होप आपको सारी चीज़ें अच्छे से समझ में आ गई हो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे, आपके लिए वीडियो हेल्पफुल रहा हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाली सारी नई वीडियो की अपडेट आप तक पहुंचती रहे।